हेलो एवरीवन, आज है सिक्स्थ दिसंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Suzlon Energy के बारे में। थर्टी एट रुपीज़ का शेयर है, दो परसेंट का डिक्लाइन यहाँ पर देखने को मिला ज़रूर है। और पिछले एक महीने में देखो तो धीरे धीरे पहले एक बड़ी रफ्तार देखने को मिली, फोर्टी टू रुपीज़ पे था, बाद में करेक्शंस भी आया, तेज़ी भी आई, करेक्शंस भी आया, लेकिन फिर भी देखा जाए तो गिरावट वाला जोन यहाँ पर अभी के लिए देखने को मिल रहा है। बातचीत करेंगे इस वीडियो में कि हाल फिलहाल में चल क्या रहा है, कौन सी नई अपडेट यहाँ पर निकल कर आई है और कोटक का यहाँ पर क्या कहना है इसको लेकर। देखिए, वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो एक महीने में साढ़े सात परसेंट की तेज़ी तो है, लेकिन एक साल में अगर आप देखोगे तो शानदार रफ्तार देखने को मिली है। तकरीबन दो सौ अस्सी परसेंट का ग्रोथ यहाँ पर आया है और खास करके जो बड़ी तेज़ी कह लो वो पिछले छः महीने में यहाँ पर बनी है, क्योंकि आठ रुपये का ये शेयर था और अभी चालीस रुपये का हो चुका है, तो काफ़ी बड़ी तेज़ी कह सकते हैं कि देखने को मिली। और उसकी वजह भी है, कई सारी पॉजिटिव अपडेट्स यहाँ पर निकल कर आई। कंपनी पहले डेट से जूझ रही थी, अब उससे बाहर आती हुई नजर आई।
पर बड़ा रवैया है।
अगर कोटक की बात करी जाए Suzlon Energy को लेकर तो वो भी बात करेंगे। तो यहाँ पर कोटक इंस्टीट्यूशंस ने ये कहा है कि सुजलॉन ने पिछले कुछ टाइम में काफ़ी अच्छा ग्रोथ दिखाया भी है वैल्यूएशन वगैरह को लेकर। इतना ही नहीं, कोटक से the stock price of electricity generation equipment supplier such as Suzlon and BHEL have increase sharply. Suzlon में भी अच्छी तेजी आई, भेल हालांकि जो एक सरकारी कंपनी है वहां पर भी काफ़ी बड़ी रफ्तार यहां पर देखने को मिली है। और सुजलॉन दो हज़ार तेईस में अभी तक देखें तो दो सौ सत्तर परसेंट का जंप यहां पर आया है और लास्ट फाइव इयर्स में तकरीबन सात सौ चालीस परसेंट का जंप जो है वो कह सकते हैं यहाँ पर। और मार्केट कैप भी धीरे धीरे इनका बढ़ता हुआ नज़र आया और कंपनी को कई सारे बड़े ऑर्डर्स भी पिछले कुछ टाइम में मिले ज़रूर है और धीरे धीरे सिचुएशन इनकी बदली ज़रूर है यहाँ पर। कोटक से the market excessive focus on near term earning result, और जहाँ तक फेयर वैल्यूएशन की बात करें तो बोथ साइड तो दिक्कत यहाँ पर थोड़ी बहुत बीच बीच में आएगी ज़रूर, लेकिन जो मोमेंटम है वो पॉजिटिव यहाँ पर रह सकता है, पॉजिटिव मोमेंटम यहाँ पर रह सकता है। हालांकि देखा जाए सुजलॉन को लेकर तो अपनी जो सोलर कैपेसिटी जो है वो धीरे धीरे इन्होंने बढ़ाई ज़रूर है और आने वाले टाइम में और इंक्रीज होती नज़र भी आएगी। और दूसरी बड़ी अपडेट्स यहाँ पर ये भी है कि हाल फिलहाल में ही सुजलॉन को इंक्लूड करा गया, मतलब बीएसई पावर इंडाइस में इसको इंक्लूड करा गया है। और ब्लैक रॉक जो कि दुनिया का सबसे बड़ा असेट मैनेजमेंट है, उन्होंने सुजलॉन में अपना स्टेक बढ़ाया है। कुल मिलाकर अभी ब्लैक रॉक की सुजलॉन में जो इन्वेस्टमेंट है वो पाँच परसेंट से ज़्यादा की हो चुकी है, पाँच परसेंट से ज़्यादा की है। इतना ही नहीं, अभी इससे पहले भी एक अपडेट थी कि एम एस सी आई इंडाइस में इनको जगह भी मिली है। तो कई सारी पॉजिटिव खबरें आई यहाँ पर। और अभी देखो जब आठ रुपये का शेयर चालीस पे जाता है तो भाई साहब बीच बीच में थोड़ी बहुत प्रॉफिट टेकिंग देखने को मिलती है और अभी वही चल रही है। अगर हम वॉल्यूम्स की भी बात करें तो तकरीबन दो करोड़ शेयर्स अभी तक ट्रेड हो चुके हैं यहाँ पर। और कंपनी में according to money control user hundred percent buying recommendation जरूर देखने को मिल रही है। और कंपनी को लेकर अगर आप इनका रिजल्ट्स पे फोकस करें तो रेवेन्यू में अभी उतना बड़ा जंप देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन प्रॉफिट वाइज धीरे धीरे जंप ज़रूर आया है। लास्ट क्वार्टर में सौ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था, उससे पहले भी सौ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था और धीरे धीरे ये प्रॉफिट बढ़ने के चांसेस इसीलिए ज़्यादा है क्योंकि पहले क्या था कि सुजलॉन के ऊपर कर्जा बहुत ज़्यादा था। अभी कंपनी ने ऑलमोस्ट नब्बे परसेंट का अपना डेट जो है वो चुका दिया है और बाकी का भी जो है अभी उन्होंने हाल फिलहाल में दो हज़ार करोड़ रुपए की फंड रेजिंग भी करी हुई थी और कुछ पैसों का इन्होंने डेट चुकाने में इस्तेमाल किया, कुछ का वो आने वाले इस्तेमाल करेंगे अपने, अपने एक्सपांशन के लिए, तो वो चीज़ भी है। तो सिंपल सी बात यहाँ पर यह है कि जो पै-, जो पैसा पहले डेट चुकाने में जाता था अब वो नहीं जाने वाला है। तो कहीं ना कहीं इनके रेवेन्यू जैसे जैसे बढ़ेंगे प्रॉफिट में पहले के मुकाबले ज़्यादा प्रॉफिट देख सकेंगे। जहाँ तक वैल्यूएशन की बात करें तो भाई साहब देखो सस्ता नहीं है ये, नाइन्टी फाइव का इसका पी रेशियो है, सेक्टर पी पचास का है यहाँ पर। लेकिन अगर आने वाले टाइम में सुजलॉन के प्रॉफिट्स में इंप्रूवमेंट आती है तो ये भी एडजस्ट हो जाएगा, प्राइस टू अर्निंग रेशियो जो है वो भी एडजस्ट हो जाएगा अगर इनके प्रॉफिट्स बढ़ते नज़र आएंगे तो। और हालांकि चांसेस है कि बढ़ते नज़र आएंगे। हंड्रेड परसेंट एनालिस्ट की बाइंग रिकमेंडेशन है। जहां तक बात करें हम शेयर होल्डिंग को लेकर तो प्रमोटर के पास थर्टीन पॉइंट ट्वेंटी नाइन परसेंट की होल्डिंग है। और अच्छी बात यह है कि पहले प्रमोटर की ऑलमोस्ट सारी की सारी होल्डिंग गिरवी थी, अभी प्रमोटर ने अपने जो गैस जो शेयर्स गिरवी रखे थे उसको छुड़ा लिया है। और जो बड़े फंड हाउस की जो एंट्री है उसने भी काफ़ी मेजर रोल प्ले किया है पिछले छः महीने में इत, इतनी बड़ी रफ्तार के लिए। यहाँ पर फोर पॉइंट सेवेंटी परसेंट का स्टेक म्यूचुअल फंड्स के पास है, फाइव पॉइंट ट्वेल्व परसेंट जो है वो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस लेकर बैठे हैं, ten point eighty eight percent F Is लेकर बैठे हैं। रिटेल और अदर की बात करें तो यहाँ पर sixty six point zero two percent की होल्डिंग है दोनों की कुल मिलाकर, और रिटेल इन्वेस्टर twenty four point zero nine percent है, अदर पार्टीज forty one point ninety two percent के आसपास की होल्डिंग पर है। और अभी हाल फिलहाल में जब सुजलॉन के मैनेजमेंट से पूछा गया था कि भैया आने वाले टाइम में वो अपने शेयर्स को बढ़ाएंगे कि नहीं, अपनी होल्डिंग को बढ़ाएंगे कि नहीं, तो उन्होंने कहा कि अभी तक तो ऐसा कोई प्लान है नहीं, अब फ्यूचर में कुछ कह नहीं सकते, लेकिन अभी कोई ऐसा प्लान नहीं है। तो यहाँ पर देखो सुजलॉन को लेकर जो करेक्शंस अभी बन रहा है मेरे हिसाब से वो कोई उतना बुरा करेक्शन नहीं है, एक हेल्दी करेक्शन है। इससे पहले भी अगर आप देखोगे तो एक बड़ी रफ्तार थी, फोर्टी टू पे गया था, बाद में थर्टी सेवन पर भी आया, अटेम्प्ट करा गिरावट आई, अटेम्प्ट करा गिरावट आई। लेकिन पिछले दो दिनों की ये जो गिरावट है वो इसलिए चुभ भी रही है क्योंकि भैया बाजार जो वो पिछले दो दिनों में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करा है।
ठीक है, बाजार काफ़ी अच्छा परफॉर्म करा है पिछले दो दिनों में, तो यहाँ पर वो परफॉर्मेंस नहीं देखने को मिली। लेकिन मैं यही कहूँगा कि एक इनिशियल सपोर्ट यहाँ पर कम से कम पैंतीस रुपये के आसपास ज़रूर नज़र आता है और जब तक वो इंटैक्ट है बने रह सकते हैं यहाँ पर। और बाय ऑन डिप्स के मौके ढूंढने चाहिए, किसी भी एक लेवल पे बहुत सारे नहीं, लेकिन धीरे धीरे ऐड करने के मौके ढूंढने चाहिए। नज़रिया लॉन्ग टर्म का होना चाहिए यहाँ पर, और कंपनी में अब मुझे दिक्कत नज़र नहीं आती है। और अब बस यही होगा, देखो कि बीच बीच में एक प्रॉफिट टेकिंग आती रहेगी। फंडामेंटल तौर पर कोई उतनी बड़ी प्रॉब्लम मुझे अब नज़र नहीं आ रही है। हालांकि देखा जाए तो अच्छी बात है कि जो पैसिव इनफ्लोज यहाँ पर है वो ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे due to M M S C I index के चलते। और अभी हाल फिलहाल में जो इनको पावर इंडाइस में जगह मिली है, मतलब मिलने वाली है, अभी ऐड नहीं कराए, ऐड करेंगे, तो उसके चलते जो एक पैसिव इनफ्लो कह सकते हो सुजलॉन में, तो उसके चांसेस यहाँ पर ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो नज़र रखिए इस कंपनी के ऊपर। अभी डिक्लाइन वाला मोड ज़रूर है, लेकिन अगर ऑलरेडी है तो कैरी कर सकते हो। लेकिन जहाँ तक फ्रेश बाइंग की बात आती है, मैं यही कहूँगा कि पैंतीस रुपये का जो रेंज है एक इनिशियल सपोर्ट के तौर पर वो काम कर रहा है, और बाय ऑन डिप्स के मौके वहाँ से शायद बनते हुए नज़र भी आ सकते हैं। तो ये तो मेरा मानना है, बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Suzlon Energy के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.